तो ये अभी हम आए हैं भूरी सिंह म्यूज़ियम में, जो यहाँ के राजा थे भूरी सिंह, 1904 से 1919 के बीच में उन्होंने राज करा था chamba के ऊपर। तो उन्होंने अपने आर्टिफैक्ट्स और फैमिली पेंटिंग्स वगैरह डोनेट करी थी, तब ये म्यूज़ियम खुला था। एंड जो ये बिल्डिंग आपको दिख रही है 1975 में बनके तैयार हुई। वैसे तो अंग्रेज़ों के टाइम में ओल्ड बिल्डिंग थी, उसको डिमोलिश करके और ये नई बिल्डिंग जो बनाई थी 1975 में बनाया था। तो अगर आप यहाँ पर भी आएँ तो आपको अगर chamba की रॉयल फैमिली की हिस्ट्री के बारे में देखना है तो काफ़ी अच्छी जगह है ये भूरी सिंह म्यूज़ियम। छोटा सा है तो इसमें अभी चलते हैं हम अंदर। मेरे ख्याल से अंदर वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है, टिकट ले लेता हूँ। और मंडे को ये क्लोज रहता है और 10 to 5 इसकी टाइमिंग है। तो इस म्यूज़ियम के अंदर 50 रुपीज़ इंडियंस की टिकट है, फॉरनर्स की 150 है एंड एज 6 to 11 years के बच्चों की है 36 से नीचे की मतलब फ्री है। और स्टिल कैमरे के लिए अगर आप चाहते हैं तो 100 रुपये दे सकते हैं। अंदर स्टिल फोटोग्राफ्स खींच सकते हैं, वीडियो कैमरा is prohibited, बिल्कुल भी अलाउड नहीं है अंदर। तो इधर भूरी सिंह म्यूजियम में काफ़ी पुराने टाइम की पेंटिंग है जो कई सौ साल पुरानी है और पुराने पुराने टाइम की मूर्तियाँ हैं। 1400 साल पुरानी मूर्ति भी देखी मैंने यहाँ पे। यही सब कुछ है इसमें। जो पुराने टाइम की जो बिल्डिंग थी 1908 में बनी थी, जो सबसे पहले यहाँ पे म्यूजियम बना था 1908 में, उसकी फ़ोटो भी लगी है। और जो अभी वाली बिल्डिंग है ये मैंने बताई आपको 1975 में बनी है। तो यहाँ लिखा I love Chamba और one of the most beautiful town of Himachal, one of the most. ये है चौगान, ये है होटल ईरावती, ये हिमाचल टूरिज्म का है। तो ये बिल्कुल चौगान का जो मैंने दिखाया था आपको I love Chamba, बिल्कुल मेन रोड पे ही है। ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अगर आप रुकना चाहें तो। यहाँ पे फ़ायदा क्या है, बहुत बड़ी पार्किंग है एंड काफ़ी प्लश प्रॉपर्टी है ये। तो ये जो होटल ईरावती है इसके अंदर चलते हैं और आपको फिर भी एक रूम का अंदाज़ा दे देते हैं कि भाई यहाँ का रूम कैसा है, कितने का है। तो ये रिसेप्शन है यहाँ पे एंड काफ़ी अच्छी है रिसेप्शन भी। तो ये है रूम, काफ़ी नीट एंड क्लीन अच्छा है, काफ़ी बड़ा टॉयलेट है। तो अभी जो हमने देखा था वो सेमी डीलक्स रूम था, ये है सुपर डीलक्स रूम, काफ़ी अच्छा है तो काफ़ी ज़्यादा। एंड इसमें एक बालकनी है, बाहर बैठ के आप आराम से यहाँ एंड ये पूरे चौगान का व्यू एंजॉय कर सकते हैं एंड पीछे हिल्स, और यहीं से बैठ के आप सनसेट भी देख सकते हैं, वो रहा सनसेट। तो ये है डीलक्स कैटेगरी। टोटल इनके पास है semi deluxe, deluxe and super deluxe. तो मैंने आपको तीनों कैटेगरी दिखा दी। इधर से भी आप चौगान का भी एंजॉय कर सकते हैं। तो जो सेमी डीलक्स है वो है 2600 प्लस टैक्स, ये वाला रूम है 3100 प्लस टैक्स जो डीलक्स है, एंड सुपर डीलक्स है 3300 प्लस टैक्स। ये है चौगान, बड़ा बहुत ही बढ़िया स्पॉट है। वहाँ सनसेट हो रहा है पहाड़ी के पीछे और काफ़ी लोग यहाँ पे वॉक कर रहे हैं, बहुत चहलकदमी है, कुछ बच्चे खेल रहे हैं फुटबॉल। मतलब यहाँ का हार्ट है ये चौगान जो है chamba सिटी का। तो यहाँ कोई कला केंद्र में प्रोग्राम भी चल रहा है। तो ये यहाँ का कल्चरल हब भी है। यहाँ पर एक Minjar मेला लगता है जो सबसे मशहूर है पूरे chamba में, काफ़ी बड़ा होता है, जुलाई अगस्त में लगता है वो। तो वो इस पूरे मैदान में होता है, तो इस पूरे मैदान की एक शेप ही बदल जाती है, पूरा माहौल ही अलग होता है। यहाँ पे कल्चरल फेस्टिवल प्रोग्राम्स, काफ़ी सारे स्टॉल्स लगे होते हैं और आपको इतना बड़ा मैदान हिली एरिया में बहुत कम मिलेगा। इसके चारों तरफ आपको ये दिखेंगे हिल्स। चौगान का मतलब है इसमें टोटल चौखंटा है, मतलब रेक्टेंगुलर शेप में है। संस्कृत में जिसकी चार दिशाएं होती हैं उसको चौगान कहते हैं। एंड इसके साथ साथ में पूरी मार्केट है ये, इसकी chamba की। तो यहाँ चौगान में खड़े होके हमें आराम से दर्शन हो जाते हैं। चामुंडा देवी मंदिर उस तरफ है, सुई माता मंदिर उधर है। वैसे हम कल जाएंगे वहाँ पे। इस तरफ है रावी नदी, जो जिसके बेसन पे मतलब जिसके साथ में chamba बसा हुआ है। तो यहाँ पे अभी पुस्तक की प्रदर्शनी चल रही है। जैसे हमने बताया आपको चौगान में कुछ ना कुछ इवेंट होता ही रहता है। ये सब पुस्तकें अलग अलग। तो आप कभी भी यहाँ पर आएंगे तो आपको कुछ ना कुछ फेस्टिवल या कुछ ना कुछ एक्टिविटी देखने को मिलेगी। तो ये चौगान के साथ में है हिमाचल टूरिज्म का cafe Ravi view Chamba beer bar and restaurant है। तो इसके बैक साइड में ही है रावी नदी। इधर से रावी नदी का व्यू भी है, वो देखिए वो फ्लो कर रही है रावी। थोड़ी नीचे है तो उसमें जाने में थोड़ी सी पैदल चल के ज़्यादा लंबा दूर जाना पड़ेगा। यहाँ पे लिखा है फैबुलस chamba, और गलत नहीं लिखा है, जेन्युइनली ये जगह फैबुलस है। नीचे वो रोड दिख रहा है हाईवे जो सीधे भरमौर जाता है, एंड ये नीचे पूरा रावी नदी है, एंड वो लोअर chamba है वो सारा नदी के उस तरफ। एंड ये गांधी जी की मूर्ति लगी है, और इस गेट का नाम है महात्मा गांधी द्वार, और इसको chamba का गेटवे भी कहते हैं ये जो द्वार है। और इसके साथ में ही हरिराय टेम्पल, हरिराय मंदिर, ये रहा छोटा सा है, ये भी काफ़ी पौराणिक मंदिर है। तो एंशिएंट हिमाचली स्टाइल में बना है, chamba की स्टाइल में। ऊपर की वुडन की इसकी छत है एंड पत्थर में इसके पूरी कार्विंग करी गई है। ये देखो कितनी ज़्यादा, कम से कम मेरे ख्याल से 900 हज़ार साल पुराना मंदिर है ये। ये लक्ष्मी नारायण I think. मतलब ऐसे एंशिएंट मंदिर जब मैं देखता हूँ ना, दिल खुश हो जाता है। ये हमारे देश की धरोहर है, हज़ार हज़ार साल पुराने मंदिर खड़े हैं और इतने सुंदर हैं। मंदिर में भी तो ताला लगा हुआ है। एंड इधर जो भगवान विष्णु की प्रतिमा है ना, इसमें उनके एक तरफ तो शेर का मुंह है और एक तरफ है शूकर का मुंह, मतलब सुअर का मुंह, जो उन्हें अवतार लिए थे। एंड ये चौगान के साथ है यहाँ पे स्ट्रीट फूड मार्केट। आपको सारी चीज़ मोमो, चाउमीन वाउमीन, गोलगप्पे की स्टॉल लाइन से देखने को मिलेंगी यहाँ पे। तो मतलब आपको फूड की क्रेविंग अगर अपनी पूरी करनी है स्नैक्स की, तो ये परफेक्ट स्पॉट है आपके लिए। लाइन से कम से कम मेरे ख्याल से यहाँ पे 15 से 20 शॉप है। तो ये है छोटी सी यहाँ की स्ट्रीट फूड मार्केट। तो जो ये chamba है ना, ये अपनी रुमाल और चप्पल के लिए काफ़ी फेमस है। तो यहाँ पर मैंने एक chamba चप्पल शॉप देखी है, तो भैया से चल के पता करते हैं यहाँ पे किस प्रकार की चप्पल होती है। जैसे सुना है chamba चप्पलों के लिए बड़ा फेमस है, तो इसकी ये जो है ये chamba स्टाइल की चप्पल है, तो इनकी मैन्युफैक्चरिंग यही होती है।
जी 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 चंबा स्टाइल। जी हाँ, ये कर रहा हूँ मैं, ये देखिए ये कर रहा हूँ।
किस अच्छा, ये आप अपने हाथों से ही बनाते हैं मतलब?
जी जी, खुद ही बना रही है, टूल्स पड़े हैं, मेरी सीटिंग है यहाँ पे, पूरा यूनिट सेटअप करा हुआ है और ये मैं कर रहा हूँ।
ओके ओके ठीक है। तो एक चप्पल को बनाने में आपको कितना टाइम लग जाता है? जैसे ये रॉ मटेरियल हाफ डे लग जाता है।
एक चप्पल को हाफ डे लग जाता है सर हमारा। जी जी जी, अगर हम कंटिन्यूटी में काम करें, जैसे कंटिन्यू सारा कुछ सामने पड़ा हो सामान, तो हम एक दिन में 6 पेयर बनाते हैं।
अच्छा, 6 पेयर। और ये कितनी कॉस्टिंग होती है एक चप्पल की इसकी?
एक चप्पल की कॉस्टिंग पड़ती है सर 300 तक की पड़ जाती है जी, शुरुआत है जी जी।
300 रुपये से शुरुआत है, उसके बाद तो फिर और जैसे जैसे होता है।
उसके बाद जैसे जैसे मटेरियल, जैसे ये है, ये 450 की है क्योंकि ये पूरे चमड़े ही है।
अच्छा, पूरा लेदर है ये।
जी जी जी, पूरा।
और जैसे ये है, ये है, ये
ये ये रबर में है, ये 300 तक की है।
अच्छा ये रबर है, वो लेदर है, ये रबर है, तो रबर थोड़ा सस्ता है, लेदर का ही थोड़ी महंगी है।
जी।
तो ये है chamba की मार्केट। जैसा मैंने आपको बताया chamba एक बड़ा शहर है और आप शोरूम्स देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने अच्छे अच्छे शोरूम खुले हुए हैं। तो अभी हम chamba की एक बड़ी फेमस शॉप है बंच ऑफ फ्लावर, जहाँ पर chamba का फेमस रुमाल मिलता है, उस पर आए हैं। आपके यहीं पर ही मिलता है ना ये जो chamba का फेमस रुमाल? तो इसमें क्या स्पेशलिटी जो इतना फेमस है जो chamba का रुमाल जो होता है?
ये chamba रुमाल हम लोग बेसिकली हाथ की कढ़ाई को रेफर करते हैं जी।
सारी हाथ से हुई कढ़ाई है।
हाँ हाँ हाँ, इसकी खासियत है ये कि कपड़े पे बनता है सिंगल, इसका इम्प्रेशन जो है दोनों तरफ आता है जी। इसकी आर्टिस्टिक चीज़ यही है जी, इसकी कॉपी नहीं हो सकती, कोई भी मशीन इस आर्ट को कॉपी नहीं कर सकती।
अच्छा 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 अच्छा, ये इस तरफ भी ऐसे गए, ओके।
हाँ जी।
और सेम ही स्पॉट पे प्रिंट करा उसको,
ये भैया प्रिंट नहीं है, ये एम्ब्रॉयडरी है। हाँ जी, कढ़ाई जी, कढ़ाई, हाँ जी हाँ जी।
एम्ब्रॉयडरी को अच्छा वो करा कढ़ाई करके। अच्छा अच्छा अच्छा, प्रिंट नहीं एम्ब्रॉयडरी है, दिख रहा है।
हाँ कढ़ाई है भैया ये।
अच्छा तो ये रुमाल लगभग कितने का होता है ये?
सर स्किल्ड लेबर देखनी है तो 500 से लेके 15,000, 20,000, 40,000 ऑन स्टॉक है वैसे ना।
अच्छा, बेसिकली इसमें कपड़े की कीमत ना होके इसमें स्किल की कीमत है, कढ़ाई की कीमत है।
हाँ। नहीं सर, हाँ कढ़ाई की कीमत है, जो काम काम हुआ है ना भैया।
हाँ जीआई इसको ग्लोबल इंपॉर्टेंस टैग इसको भी मिला हुआ है ना, जैसे यहाँ के चप्पल को मिला हुआ है chamba की, ऐसे ही इसको भी मिला हुआ है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी भैया। हाँ जी भैया, हाँ जी हाँ जी भैया।
बेसिकली इन रुमाल को सबको ऐसे फ्रेम करा के ऐसे करते हैं। तो अगर ऐसे फ्रेम के साथ अगर पूरा कंप्लीट सेट हो तो ये कितने का होता है भैया?
वैसे तो 2000 से स्टार्टिंग है, लेकिन बढ़िया काम देखना है तो 4000 से, जिसमें देवदार की लकड़ी लगी है, प्रॉपर पॉलिश हुआ है।
4500 में विद रुमाल एंड ऐसा पूरा आपको सेट बन के मिल जाएगा। ये देवदार की उसमें लकड़ी होगी। एंड ये जो है ना ये वाला, ये गद्दी ट्राइब का पूरा इसमें पोर्ट्रे करा गया, काफ़ी बड़ा रुमाल है ये। इसका प्राइस ज़्यादा होगा।
हाँ भैया 3500 का पीस।
अच्छा ये 3500 रुपये का एक पीस है। तो ये फिर हम आ गए हैं chamba की जो स्ट्रीट फूड मार्केट अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाई थी, उसके साथ में ही यहाँ पर है कि ये फेमस फिश शॉप। यहाँ की chamba की फिश भी काफ़ी मशहूर मानी जाती है। फिश फ्राई हो रही भैया, कौन सी वाली फिश है ये?
82
ब्यासी। तो ये अपनी रावी में भी मिलती है इधर?
पंजाब से पठानकोट।
अच्छा पंजाब से आती है, लेकिन ये फेमस आती पंजाब से, लेकिन यहाँ पे chamba में इतनी फेमस क्यों यहाँ की फिश?
chamba की जो मछली फेमस थी वो डैम बनने के कारण खत्म हो गई अब।
हाँ अच्छा,
जो ये रावी नदी थी, ये पहले 12 महीने होती थी, तो मछली यहाँ मिलती रहती थी, ब्रीडिंग करती थी, मछली बढ़ती थी।
हाँ अच्छा।
अब बन गए डैम,
नहीं तो जो chamba की जो ऑथेंटिक कहते हैं शुरू से जो फिश ज़्यादा मशहूर थी यहाँ की फिश, तो वो यहाँ रावी में ही होती थी ये, लेकिन अब पंजाब से आती है।
रावी में
तो ये मेहरा फिश कॉर्नर पे हमारी गर्मा गर्म फिश फ्राई होके आ गई है। इस पर उन्होंने डाला चाट मसाला और साथ में एक इनकी कोई चटनी है। बहुत गर्म है, ट्राई करके देखता हूँ फिर भी एक बाइट लेके। बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी। तो छोटी सी दुकान है लेकिन वही है, बहुत पुरानी और ऑथेंटिक है और काफ़ी टेस्टी है फिश, बहुत टेस्टी है। A must try in Chamba, अगर आप chamba में आए हैं तो। तो भैया शॉप कितने बजे खुल जाती है आपकी? शाम को खुलती है, दिन में भी?
नहीं, सुबह खुलती है।
कितने बजे?
सुबह वैसे तो हम सुबह 6 बजे खोल देते हैं, मछली आती है ना।
अच्छा सुबह 6 बजे से।
काटना कुटना बनाना होता है।
और शाम को कितने बजे तक रहती है?
शाम को 9 बजे क्लोज।
और 65 साल पुरानी शॉप है आपकी बताएं तो काफ़ी पुराना। ये हम स्ट्रीट फूड मार्केट में आ गए हैं, फिश फ्राई के जस्ट साइड में अभी फिश खा के। एंड यहाँ की जो chamba की काफ़ी यहाँ पे स्ट्रीट फूड में फेमस है बन टिक्की। और ये क्या भैया बताया आपने? हॉट डॉग, बड़ा डिफरेंट सा है। इसके अंदर स्टफिंग क्या क्या करा हुआ है? आलू पनीर, आलू की ग्रेवी बनाई हुई है, उसको स्टफ करा हुआ है। अच्छा ये हॉट डॉग। तो ये लग रहा हमारा बन, ये काट दिया भैया ने। इसके अंदर डली लाल चटनी, हो गई हरी। ऐसे टिक्की आपने कर दी मस्त करारी एकदम। और ये लग गई टिक्की, देखने में तो बहुत यम्मी लग रही है। बहुत गर्म है, बहुत गर्म है, कैसे इसको पकड़ने में भी दिक्कत हो रही है। भैया ने इसको पूरा फ्राई कर दिया ना अच्छे से। हद की करारी खस्ता टिक्की है। बन को भी भैया ने हल्का सा फ्राई कर दिया तो और वो भी करारा सा हो गया है। बहुत बढ़िया टेस्ट है। एज अ स्ट्रीट फूड अगर आप chamba में जैसे आए हैं फिश एंड इस स्ट्रीट फूड मार्केट में बन टिक्की बढ़िया है, मस्त है। अनारदाने वाला पानी है, ये बात सही की आपने। भाई chamba में बन टिक्की और गोलगप्पा और एक फ़िश फ्राई, मैंने 3 चीज़ ट्राई करी हैं, तीनों एक नंबर की हैं। ये मेहरा चाट, मेहरा फिश पे ही हमने फ़िश खाई थी। ये मेहरा चाट भंडार पे हमने बन टिक्की ट्राई करा है, ऑसम था। गोलगप्पा ट्राई करा, बहुत ही मस्त। सुबह 10 बजे से लेकर और शाम को 8 बजे की पूरी मार्केट खुली होती है, street market, food market. Chaugan में एंटर करने के लिए गेट है chamba सहस्त्र शताब्दी द्वार। 1000 साल chamba के पूरे होने पर ये बनाता है यहाँ पे गेट। और इस पे जो ये लाइटिंग हो रही है ना, हमारा देश का तिरंगा जो दिख रहा है इस टाइम, इतना सुंदर और इतना ब्यूटीफुल लग रहा है ना। तो ये हमारे होटल के रेस्टोरेंट में अरोमा पैलेस में हम कर रहे हैं अपना डिनर। इधर ये बने सूखे जीरा वाले आलू एंड दाल मखनी है। ठीक है, बढ़िया है। अपना डिनर करके अब हम सोएंगे। ये है कार्तिकेय, और जिस होटल में अरोमा पैलेस में रुके हैं उसके ये ओनर है, इनकी मम्मा ओनर है एक्चुअल में, तो ये भी ओनर ही हुए। ट्रैवल वीडियोस देखी है इन्होंने हमारी, कौन कौन सी देखी है आपने?
Delhi to Rishikesh, Delhi to Goa.
Okay, तो अच्छी लगती हैं आपको वीडियोस?
बहुत ज़्यादा अच्छी।
चलो, तो ये हमारे एक सब्सक्राइबर मिले हमें, कार्तिकेय से मिलके काफ़ी अच्छा लगा, बड़े क्यूट है, 5th class में है। Good morning guys from Chamba. अभी हम खड़े हैं अपने टेरेस पे एंड यहाँ से बड़ा ही मस्त व्यू है चौगान का। 6:22 का टाइम और सूरज निकल चुका है, खिलखिलाती धूप निकली हुई है पहाड़ों पे, ऊपर दिख रही है वहाँ पे। तो अभी मैं खड़ा हूँ district and sessions court Chamba के बाहर। ये भी काफ़ी एंशिएंट बिल्डिंग है, ये हमारे होटल के बिल्कुल पास में ही है। एंड सुबह सुबह चौगान में चल रही है एक्सरसाइज, वहाँ पे योगा चल रहा है। एंड वो जो स्टेज है ना, जब यहाँ पे Minjar मेला लगता है, जो मैंने आपको कल भी बताया था, जुलाई अगस्त में एक हफ्ते का लगता है, तो उस स्टेज पे परफॉर्मेंस वगैरह होती है। एंड जो Minjar मेला लगता है ना, जब chamba के राजा ने कांगड़ा के राजा के ऊपर जीत हासिल करी थी ना, तो उसकी खुशी में मनाया तो जब से ये 1000 साल से चला आ रहा है Minjar मेला और बहुत ज़्यादा मशहूर है। अगर आप chamba में Minjar मेला के दौरान आएंगे तो आपको यहाँ पे एक अलग ही माहौल मिलेगा। तो ये भारतीय स्टेट बैंक की जो बिल्डिंग है, जैसे यहाँ पे ज़्यादातर बिल्डिंग है ना बड़ी एंशेंट है, जिसमें स्पेशली गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं। तो ये भी अंग्रेज़ों के टाइम की बिल्डिंग है, पूरी पुरानी डिज़ाइनिंग है। और ये मुझे सबसे ज़्यादा बढ़िया लगा ये है यहाँ का पुलिस स्टेशन, थाना chamba. तो ये यहाँ का बिल्कुल एंशिएंट बिल्डिंग है, ये भी अंग्रेज़ों के टाइम की। तो यहाँ हम पहुँच गए हैं श्री लक्ष्मी नाथ जी मंदिर परिसर chamba में। यहाँ पे वैसे काफ़ी कार की पार्किंग है, लेकिन अर्ली मॉर्निंग आएंगे तो ही यहाँ पे कार पार्क हो पाएगी। दिन में अगर ये मार्केट खुल जाएगी तो यहाँ पे कार पार्क करने में होगी समस्या। तो ये मेन गेट के एंट्रेंस पे टेम्पल के गरुड़ जी की एक प्रतिमा बनी हुई है, I think पीतल की है। एंड ये राजा बालभद्र जो थे, बालभद्र वर्मन, उन्होंने बनवाया था एंड ये मेन गेट पे ही है। तो ये है लक्ष्मीनाथ जी मंदिर का मेन एंट्रेंस गेट। घुसते ही लेफ्ट में है शू रैक, तो यहाँ पे हम अपने शूज़ उतार देते हैं। जय लक्ष्मीनाथ जी। तो ये टेम्पल कॉम्प्लेक्स है ना, हद का सुंदर है। जय लक्ष्मीनाथ। तो ये हैं भगवान विष्णु। जैसे आप एंटर करेंगे ये नरसिंह अवतार में भगवान विष्णु की फ़ोटो लगाई हुई है और ये श्री कृष्ण बचपन में खेलते हुए। तो यहाँ पे इन टेम्पल्स के बारे में लिखा है श्री लक्ष्मीनाथ जी टेम्पल, ये हिंदी में लिखा है, इंग्लिश में लिखा है। यहाँ पे ये जो टेम्पल है ये शिकारा स्टाइल में बने हुए हैं, शिखर स्टाइल, एंड 6 टोटल टेम्पल हैं। और इसकी जो कंस्ट्रक्शन करवाई थी इसकी टेम्पल कॉम्प्लेक्स की, वो करवाई थी साहिल वर्मन जी ने 10th century में। और यहाँ लिखा है Lakshminath ji built in Kashmiri style and also called Baikunth. तो Kashmiri style of art and architecture के हिसाब से यहाँ पर करा हुआ है जो इसकी डिज़ाइनिंग है टेम्पल्स की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे टोटल बड़े 6 टेम्पल हैं। तो एक वो बीच में 2, 3, 4, 5 और एक 6। सबसे बड़ा जो टेम्पल है वो लक्ष्मीनाथ जी का है। उसके साथ में छोटा सा हनुमान जी का टेम्पल यहाँ पे दिख रहा है और काफ़ी भव्य है। और अभी मैं चल के आपको एक एक करके सारे दिखाता हूँ। अभी हमने लक्ष्मीनाथ जी का टेम्पल देखा सबसे पहले, एंड ये है चंद्रगुप्त जी महादेव का टेम्पल। इसके अंदर शिवलिंग है। एक ये मंदिर है राधा कृष्ण जी का। तो यहाँ पे नंदी बने हुए हैं। क्यों नंदी बने हैं? क्योंकि इधर सामने है भगवान शिव का टेम्पल, जो मैंने चंद्रगुप्त जी महादेव का टेम्पल। यहाँ पे फिर नंदी है, तो इसका मतलब ये भी भगवान शिव का ही टेम्पल होगा, गौरी शंकर जी महादेव। यहाँ पे भगवान शिव हैं और साथ में माँ पार्वती। तो ये अब हम आ गए हैं 5th temple में, और ये है त्र्यंबकेश्वर। और इसके सामने जो बनाए हुए हैं ना नंदी, ये वाइट कलर के काफ़ी बड़े बनाए हुए हैं, ये देखो। तो जहाँ जहाँ आपको शिव जी के मंदिर दिखेंगे वहाँ पे सामने नंदी ज़रूर दिखेंगे। अब आ गए हैं हम यहाँ के 6th temple में, जो लाइन से वहाँ से हमने शुरू करा था लक्ष्मीनाथ जी टेम्पल से। उसके बाद ये है 6th temple, ये है लक्ष्मी दामोदर टेम्पल। ये भी भगवान विष्णु का है।
तो जो chamba के राजा थे साहिल वर्मन, जिन्होंने इन टेम्पल कॉम्प्लेक्स की शुरुआत करी थी 10th century में, उन्होंने 2 टेम्पल बनवाए थे टोटल। एक चंद्रगुप्त जी महादेव का टेम्पल उन्होंने बनवाया था एंड जो सबसे पहले वाला मैंने आपको दिखाया लक्ष्मीनाथ जी का। उसके अलावा जो 4 टेम्पल है ना, वो उनके जो बाद में वंशज हुए उन सब ने बनवाए। और इनफैक्ट लक्ष्मीनाथ जी टेम्पल पे भी और भी काम होता रहा कॉन्टीन्यूसली। और इन टेम्पल कॉम्प्लेक्स की जो छत है ना, जिस व्हील के आकार में बनाई गई है, वो लकड़ी की है वैसे, तो उसका रीज़न ये है कि यहाँ पे जैसे स्नोफॉल वगैरह होती है तो मंदिर के अंदर पानी वगैरह ना जाए, क्योंकि स्नो जमा हो जाएगी ऊपर तो नीचे पानी धीरे धीरे करके रिसता रहेगा। और काफ़ी भव्य मंदिर है, काफ़ी सुंदर मंदिर है एंड बहुत ज़्यादा आस्था भी यहाँ के लोगों में इन मंदिरों की, पूरे chamba शहर में और आसपास में भी। तो ये अभी हम जा रहे हैं चंपावती टेम्पल। ये Chamba urban cooperative bank limited है, इसके पास से इसका रास्ता गया है। तो ये भी प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, यहाँ पर जितने भी टेम्पल्स हैं सब प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स हैं। एंड ये है चंपावती टेम्पल और इसकी ये स्टोरी है, जो ये चंपावती टेम्पल है, ये यहाँ की राजकुमारी थी चंपावती, जो राजा साहिल वर्मन थे ना, जिन्होंने लक्ष्मीनाथ टेम्पल का निर्माण कराया, उनकी बेटी थी चंपावती। तो उनके नाम पे ये टेम्पल है, उनका टेम्पल है, इसी के नाम पे इस शहर का नाम पड़ा है chamba, चंपावती के नाम पे। इसकी ये इंपॉर्टेंस है कि chamba का नाम जो पड़ा है वो इस टेम्पल के नाम पे बाद में पड़ा है। यहाँ पे माता का शेर एंड ये झंडे लगे हुए हैं, अंदर काफ़ी गुप्त अंधेरा है, हवन कुंड बना हुआ है और अंदर है चंपावती की मूर्ति जो यहाँ की राजकुमारी थी। तो अभी हम देखो चौगान के हैं सामने एंड यहाँ से हम जा रहे हैं चामुंडा देवी टेम्पल। तो हम पहुँच गए हैं chamba के सबसे प्रसिद्ध मंदिर चामुंडा माता मंदिर। वैसे तो लक्ष्मीनाथ मंदिर यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है और चामुंडा माता की भी काफ़ी मान्यता है। तो ये मंदिर श्री चामुंडा माता chamba, तो इसमें चलते हैं। तो यहाँ छोटी सी पार्किंग है, यहाँ पे मैंने कार कर दी अपनी पार्क। ये है मंदिर परिसर। जो ये मंदिर है ये 1762 में यहाँ के राजा, chamba के राजा उम्मेद सिंह ने बनवाया था। तो ये लिखा है चामुंडा देवी मंदिर के बारे में, यहाँ पे चामुंडा देवी मंदिर chamba पढ़ सकते हैं आप। और यहाँ चामुंडा माता मंदिर से ना, यहाँ से जो व्यू है वो यहाँ की यूएसपी है। यहाँ से जो आपको chamba सिटी का जो व्यू दिखेगा ना, वो बहुत बहुत ही अमेजिंग है। वो नीचे दिख रहा है चौगान, तो यहाँ से पूरा chamba शहर नज़र आता है, जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी। तो ये जैसे ही हम टेम्पल में ऊपर चढ़े हैं, यहाँ पर है नंदी वेल, this means के सामने भोले शंकर का ये मंदिर होगा। तो ये छोटा सा मंदिर है भगवान शंकर का, अंदर शिवलिंग है, मत्था टेक लेते हैं, जय भोले शंकर। और ये जो मेन टेम्पल है ये है चामुंडा माता का।
और काफ़ी एंशंट टेम्पल लग रहा है। इसमें पूरी लकड़ी की तो इसकी छत है, पूरा ऊपर का जो डिज़ाइनिंग है, एंड जो नीचे इसके खंभे और जो सारा है ये स्टोन का काम हुआ है। तो यहाँ से आपको 360 डिग्री व्यू आएगा chamba का। ये इस तरफ भी पूरा शहर दिख रहा है। ये दूसरी तरफ है जो मैंने उस टाइम दिखाया था, चौगान दिखाया था। और ये है रावी नदी जो आपको दिख रही है, एकदम क्रिस्टल क्लियर पानी है। सामने यहाँ से एकदम बर्फ़ की चोटियाँ नज़र आ रही हैं, बहुत अच्छी धौलाधार रेंज है ये। एक्चुअल में जो chamba है ये धौलाधार और पीर पंजाल रेंजेस के बीच में पड़ता है। यहाँ पे आपको मिलेंगी बहुत सारी टंगी घंटियाँ, ये रही बेल्स। यहाँ पर ये जो छत है इस पर काफ़ी अच्छी कार्विंग करी गई है, अलग अलग देवी देवताओं के बनाए हुए इसमें चित्र। और ये सारी वुड की है छत, देवदार की लकड़ी में बना हुआ है ये सारी छत जो बनी है इसकी। यहाँ पर है चामुंडा माता की मूर्ति। तो यहाँ पे मंदिर परिसर में ये लगे हुए आईबेक्स के सींग, ये जो दिख रहे हैं आपको, हिमालयन आईबेक्स। तो आप चामुंडा माता मंदिर अगर ट्रैक करके आना चाहते हैं तो नीचे से रोड से ट्रैक भी आता है। ये स्टेप्स बनी हुई हैं, मेरे ख्याल से करीब 368 370 के करीब, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, ऐसे कुछ स्टेप्स हैं जो चढ़ के और यहाँ पे आना पड़ता है। एंड अगर आप स्टेप्स वाली साइड से आएंगे तो सीधे मंदिर के फ्रंट साइड में घुसेंगे। यहाँ पे शेर बना हुआ है, शेरा वाली माँ का। एंड यहाँ से ये है टेम्पल। ये जो अगर आप स्टेप्स वाली साइड से आएंगे तो सीधे फ्रंट साइड में आएंगे टेम्पल की। जो हम कार वाली साइड से आए हैं रोड से, उधर से वो एक किस्म से टेम्पल की बैक साइड है। तो अब हम जा रहे हैं चामुंडा माता से सुई माता मंदिर, और चामुंडा माता से सिर्फ 750 मीटर की दूरी पर है सुई माता मंदिर। तो हम पहुंच गए हैं सुई माता मंदिर के वहाँ। यहाँ से छोटी सी हमें ट्रैक करनी पड़ेगी। ये छोटे सा पार्किंग स्पेस है, यहाँ कार तो कर दी मैंने पार्क। ये पुराना रास्ता है, ये छोटा सा जैसे करके जा रहा है, लेकिन एक शॉर्टकट टाइप थोड़ा बना दिया है। यहाँ से एक नया रैंप, ये इस पर चढ़ के जाके और हम पहुँच जाएंगे सीधे मंदिर के वहाँ। तो करीब 200 मीटर की ट्रैक करने के बाद हम पहुँच गए हैं सुई माता मंदिर। तो ये है सुई माता मंदिर, ये है सुई माता। तो जो ये सुई माता मंदिर है ना, जो सुई माता ये है रानी सुनैना, जो chamba की रानी हुआ करती थी, और जो जिन्होंने शहर chamba बसाया था उनका नाम था साहिल वर्मन। तो उनकी पत्नी थी सुनैना। तो यहाँ पे कई साल तक बारिश ना होने की वजह से सूखा पड़ गया। तो उन्होंने पंडितों से बात करी तो उन्होंने बोला कि किसी एक का आपको बलिदान देना पड़ेगा, या तो अपनी पत्नी का या बच्चे का, तब ये बारिश हो जाएगी। तो अपने बच्चे का बलिदान देने के लिए तैयार हो गए साहिल वर्मन, लेकिन माँ नहीं मानी, उन्होंने कहा मैं दूंगी। तो जो सुनैना थी रानी, तो जब उनको जिंदा दफनाया गया था, मतलब दबा दिया गया था ज़मीन के नीचे, और उनके प्राण ऐसे गए थे। तो जब ये चीज़ करी और उसके बाद यहाँ पे बारिश हो गई थी, तो जब ये चीज़ करी तो उससे दबाए जाने से पहले वो यहाँ पर आके उन्होंने इस जगह पे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करा था, तो इस जगह पे उनका मंदिर बन गया है। तो सुई माता का, रानी सुनैना का काफ़ी महत्व है, काफ़ी मान्यता है यहाँ पे। जैसे चामुंडा देवी मंदिर उस तरफ था, वो उस एंगल से chamba दिख रहा था, इधर से जो chamba दिख रहा है सेंटर पॉइंट पे है। और अगर हम चाहें ना तो नीचे मेन मार्केट में से ट्रैक करते हुए भी यहाँ सुई माता तक आ सकते हैं। तो अब हमारा chamba का ट्रिप कंप्लीट होता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक ज़रूर कर दें। और अब हम यहाँ से निकल रहे हैं आगे chamba से भरमौर के लिए, जो यहाँ से है करीब करीब 60 किलोमीटर दूर।